नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात होने वाली है corn threshing machine के ऊपर, यानी मक्का निकालने वाली मशीन, जो कि गुल्ली से आपके दानों को मक्की के अलग करती है। इससे पहले भी आपने एक छोटी, इससे भी छोटी मशीन की वीडियो मेरे चैनल पे देखी होगी। हालांकि बड़ी-बड़ी मशीनें भी आती है, पर आजकल जैसे जैसे आगे को टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है तो हर एक घर में, प्रत्येक घर में जो है मशीनें लोग खुद की रखने लगे हैं। तो उसी तरीके से अपने दोस्त ने ये मशीन ली हुई है, तो मैं भी लेने गया था साथ में। तो इसमें कुछ गियर टाइप आप ये थोड़ा बहुत इसमें देख पा रहे हो कि क्या क्या लगा हुआ है। इससे ये स्प्रिंग गियर टाइप जो बॉक्से लगे हुए हैं, इससे ये स्प्रिंग अप एंड डाउन जाता है, जिससे कि मक्की के जो गुल्लियाँ निकलने की स्पीड होती है उसमें कमी आ जाती है थोड़ी। उसको अप डाउन कर सकते हो आप, जितना इसको नीचे दबा के रखोगे उतनी आपकी मक्की को जो है आराम से बिल्कुल पूरी की पूरी साफ़ गुल्ली उसमें से निकल जाएगी, दाने पूरे अलग हो जाएंगे। जितना आप इसको ऊपर उठाएंगे उतना ही जो है आपकी मक्की जो है गुल्ली के साथ चिपकी रहेगी, उसके निकलने के चांसेस कम हो जाते हैं। इसको आप एडजस्टमेंट कर लीजिए। एडजस्टमेंट आपको तब करनी रहती है जब आपकी मशीन रुकी रहती है। चलती मशीन में आपने इसको एडजस्ट नहीं करना है। ये आ गई आपकी इसकी फ़ैन बेल्ट। तो ये आपकी डायरेक्ट मोटर इसके साथ जुड़ी रहती है। मोटर की बात करूँ तो लगभग जो है डेढ़ से दो एच पी की ये मोटर है आपकी। तो इसमें आपको जो है काफ़ी फास्ट भी नहीं डालनी रहती है और स्लो भी नहीं डालनी रहती है। पूरी एवरेज एवरेज आप डालोगे तो आपकी जो है मक्की पूरी की पूरी साफ़ निकलेगी कतई। पर इसमें यह है दोस्तों कि जैसे बड़ी मशीन जो है आपकी साफ़ कर देती है, जो आपका कचरा रहता है, पानी रहती है, उस चीज़ को साफ़ कर देती है, वो फैसिलिटी इसमें नहीं देखने को मिली। थोड़ा जिनका कम रहता है मक्का उनके लिए काफ़ी अच्छी है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा फिर भी मेहनत करनी पड़ती है। इसके बाद इसको जो है झाड़ फूक इसकी करनी पड़ती है, काफ़ी कचरा इसमें रह जाता है, इसकी छांट छंटाई काफ़ी ज़्यादा करने को हो जाती है। इसमें धीरे धीरे आपने डालनी रहती है मक्की। अदरवाइज़ इसकी स्पीड देखी जाए तो पाँच से छः क्विंटल से एव एवव ऊपर ऊपर ही जो है ये एक घंटे में निकाल देती है, थ्रेस कर देती है बड़े आराम से। दोस्तों मोटर की बात करूं तो इसकी जो है ये कॉपर बाइंडिंग वाली मोटर है, जिसके लगभग जो अट्ठाईस सौ आर पी एम की जो है ये स्पीड देता है और डोमेस्टिक यूज़ में 220 वोल्ट के साथ चलती है। हालांकि आजकल जो है वो आपकी जो है एल्यूमिनियम बाइंडिंग वाली मोटर्स भी चल पड़ी हैं, जिनके आप देखोगे तो उनका डाया बहुत छोटा है। जो कॉपर बाइंडिंग मोटर्स हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा उनके जो है वेट भी कम है और साइज़ में भी, आकार में भी बहुत ज़्यादा वो छोटी है, आधी है। यानी जो आपकी दो एच पी की मोटर बताते हैं वो लगभग बहुत छोटी लगती है, जितनी आपकी जो कॉपर बाइंडिंग की मोटर आती है उसके आधे एच पी के बराबर ही वो देखने में लगती है। बाकी रिज़ल्ट भी उनके काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी लंबे समय से वो वाली चली हुई हैं, लगभग पाँच छः साल तो मुझे यूज़ करते करते हो गया उस चीज़ को, तो उनके भी काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट हैं। कोई आगे कोई ऐसी टेक्निकल कोई प्रॉब्लम अभी तक नहीं आई है सामने।
और दोस्तों बात करते हैं इसमें, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना जो है घंटे में इससे निकाल सकते हो मक्की। आप अगर फास्ट थ्रेसिंग करते हो तो लगभग जो है दस kwintel तक जो है एक घंटे में आप निकालने में सक्षम रहते हैं। पर उसमें ये रहता है दोस्तों कि आपकी मक्की जो है पूरी तरीके से साफ़ नहीं निकल पाती है। जिस तरीके से आप इसमें देख पा रहे हो कुछ एक मक्की जो है गुलिया के साथ आ निकल रही है, उसी तरीके से आपकी जो मक्की बाहर निकलेगी। आपकी जो गियर वाला बॉक्स आपने देखा उसको एडजस्ट करके रखना है, थोड़ा उसको नीचे करके रखना है, टाइट करके रखना है, ताकि धीरे धीरे जो है मक्की बाहर निकले, दाने बाहर निकले। और कीमत की बात करूँ तो दोस्तों कीमत आपकी पड़ जाती है ये बारह से लेके अठारह हज़ार रुपये के आसपास। और ये वाली rechoitely करके कुछ कर, company करके नाम है, जो कि इसकी बॉडी मुझे काफ़ी सॉलिड लगी। इसमें जो चादर का यूज़ हुआ काफ़ी हार्ड चादर है। तो ये हमें पड़ी है दोस्तों लगभग जो है साढ़े चौदह हज़ार रुपये आसपास, जिसमें कि सिंगल रिम आता है अंदर आपका जो घूमने वाला आता है। डबल बैरियर भी आती है आपकी, डबल घूमने वाली अंदर रोड़े। पर ये मुझे काफ़ी अच्छी लगे। तो इसी के साथ दोस्तों अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।